प्रिय विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर संगीता नागरवाल, गवर्नमेंट कॉलेज बांदीकुई से। पिछले वीडियो में हमने चर्चा करी थी बाबर के उत्तराधिकारी हुमायूं की कठिनाइयों अथवा समस्याओं की। हमने देखा था कि बाबर का, बाबर की गद्दी संभालने के बाद हुमायूं के सामने कौन-कौन सी आंतरिक और बाह्य कठिनाइयाँ सामने आई। आज हम चर्चा करेंगे कि हुमायूं ने हुमायूं ने गद्दी पर बैठने के बाद कौन-कौन से कार्य किए या उसकी कौन-कौन सी भूल हुई जो उसके लिए घातक सिद्ध हुई। तो सबसे पहली भूल हुमायूं से जो हुई थी वो था, वो थी साम्राज्य का विभाजन। लेकिन इस भूल के लिए जितना हुमायूं जिम्मेदार था उतना ही बाबर भी जिम्मेदार था। बाबर ने मरते समय हुमायूं को अपने भाइयों में साम्राज्य का विभाजन करने का निर्देश दिया था। अतः अपनी गद्दी नशीनी के बाद हुमायूं ने अपने भाइयों में साम्राज्य का विभाजन कर दिया। कामरान को काबुल और कंधार दे दिया, संभल का जिला अस्करी को तथा हिंदाल को मेवात का क्षेत्र जिसमें आधुनिक अलवर, गुड़गांव, मथुरा व आगरा के भाग सम्मिलित थे, दे दिए। यदि हुमायूं के हुमायूं के भाई हुमायूं के लिए, हुमायूं के प्रति प्रेम रखते तो वो उसके सहायक बनते, लेकिन हुमायूं के भाई भाई हुमायूं के लिए एक सिरदर्द बन गए। उन्होंने हुमायूं को कोई सहयोग नहीं दिया और इनमें कामरान तो अत्यंत महत्वाकांक्षी था और वह इस विभाजन से संतुष्ट नहीं था। उसे तो और अधिक और अधिक बड़ा राज्य चाहिए था। वास्तव में साम्राज्य का विभाजन करके हुमायूं ने एक भारी भूल की थी। काबुल, कंधार और सिंध के क्षेत्र हाथ से निकल जाने से रंगरूटों की बढ़ती का अच्छा क्षेत्र हाथ से निकल गया और पंजाब पर कामरान का अधिकार होने से मध्य एशिया के इस्लामी राज्यों से हुमायूं का संपर्क ही टूट गया। हुमायूं के अधिकार में अब ऐसे क्षेत्र रह गए जहां मुगल विरोधी भावनाएं फैली हुई थी। अतः ऐसे भागों पर अधिकार बनाए रखना कठिन कार्य था।
दूसरी जो भूल हुमायूं ने की, वो थी कालिंजर अभियान की। बुंदेलखंड में कालिंजर का शासक अफगानों का शुभेच्छु माना जाता था। अतः पंद्रह सौ इकतीस ईस्वी में हुमायूं ने कालिंजर का किला घेर लिया। कुछ महीनों बाद हुमायूं ने कालिंजर के शासक से समझौता कर लिया ताकि वह विद्रोही अफगानों को दबा सके। हुमायूं इस अभियान द्वारा न तो दुर्ग पर अधिकार कर सका और न ही कालिंजर के शासक को अपना मित्र बना सका। अतः कालिंजर अभियान हुमायूं की एक भारी भूल सिद्ध हुई। तीसरी जो भूल हुमायूं की मानी जाती है, वो गुजरात अभियान है। गुजरात का शासक बहादुर शाह अत्यंत ही महत्वाकांक्षी था। उसने पंद्रह में मालवा पर, 1532 में रायसेन के दुर्ग पर और 1533 में चित्तौड़ के शासक को पराजित कर दिया। इन्हीं दिनों उसने रणथंभौर व अजमेर पर अधिकार कर लिया। वह जानता था कि भविष्य में हुमायूं से युद्ध अनिवार्य है। अतः उसने अपनी सैनिक शक्ति में अत्यधिक वृद्धि कर ली। पंद्रह ईस्वी में बिहार के गवर्नर मोहम्मद जमान मिर्ज़ा ने हुमायूं के विरुद्ध विद्रोह कर दिया, किंतु उसे बंदी बना लिया गया। फिर भी वह भागकर बहादुर शाह के पास चला गया। मुगल सम्राट के अनेक अफगान विद्रोहियों को उससे पहले ही शरण दे रखी थी। जब हुमायूं ने मोहम्मद जमान मिर्ज़ा को सौंपने की मांग की तो बहादुर शाह ने यह मांग ठुकरा दी। अतः यह घोषणा हो गई। इसके बाद बहादुर शाह द्वारा मांग ठुकराने के बाद युद्ध की घोषणा हो गई। बहादुर शाह ने अपने पुत्र तातार खां को चालीस हज़ार घुड़सवार देकर भेजा, जिसने बयाना पर अधिकार कर लिया। हुमायूं ने मिर्ज़ा अस्करी, हिंदाल और यादगार नासिर मिर्ज़ा को अठारह हज़ार घुड़सवार देकर तातार खां के विरुद्ध भेजा। नवंबर पंद्रह ईस्वी में मंडराय के निकट हुए युद्ध में तातार खां अपने 300 साथियों सहित काट डाला गया। जिस समय बहादुर शाह दूसरी बार चित्तौड़ का घेरा डाले हुए था, हुमायूं बहादुर शाह के विरुद्ध आगे बढ़ा।
इसी समय चित्तौड़ के शासक विक्रमादित्य की माँ कर्मवती ने हुमायूं को राखी भेजकर बहादुर शाह के विरुद्ध सहायता की प्रार्थना की। हुमायूं राखी स्वीकार कर आगे बढ़ा और सारंगपुर तक पहुँचा। जनवरी 1535 ईस्वी में बहादुर शाह ने हुमायूं को कहलाया कि जब तक वह काफिरों के विरुद्ध युद्ध में लगा हुआ है, वह यानी हुमायूं अपने सहधर्मी भाई पर आक्रमण न करे। हुमायूं अंधविश्वासी था, अतः मुसलमान होने के नाते बहादुर शाह पर आक्रमण नहीं किया। यह हुमायूं की सबसे बड़ी भूल थी। यदि इस समय हुमायूं कर्मवती की सहायता करता तो वो राजपूतों को भी अपना बना लेता और बहादुर शाह की शक्ति पर भी अंकुश लग जाता। अतः उसने इस समय बहादुर शाह के बहकाव में आकर बहुत बड़ी भूल की। उसने राजपूतों की सहानुभूति एवं सहयोग प्राप्त करने का स्वर्ण अवसर खो दिया। जब मार्च 1535 ईस्वी को चित्तौड़ का पतन हुआ, तब हुमायूं आगे बढ़ा और मंदसौर पहुँचा। मुगल सेना ने धीरे धीरे गुजराती सेना को घेरना आरंभ कर दिया और उसकी रसद काट दी। विवश होकर बहादुर शाह हुमायूं के लिए लूट की विशाल सामग्री छोड़ 15 अप्रैल 1535 ईस्वी को भाग निकला और मांडू के किले में शरण ली। हुमायूं भी मांडू आ पहुँचा और दुर्ग को घेर लिया, किंतु 1 जून 1535 ईस्वी को बहादुर शाह चंपानेर की तरफ़ भाग गया। हुमायूं ने संपूर्ण मालवा पर अधिकार कर चंपानेर को घेर लिया। तब बहादुर शाह काम्बे होता हुआ ड्यूक की तरफ़ भागा। हुमायूं भी उसका पीछा करता हुआ काम्बे आया, लेकिन 1 जुलाई 1535 ईस्वी को उसे लौटकर चंपानेर आना पड़ा, क्योंकि चांपानेर अभी भी इख्तियार खां नामक एक गुजराती के अधिकार में था। मुगलों ने चांपानेर दुर्ग को घेर लिया। 6 अगस्त 1535 ईस्वी को इख्तियार खां ने आत्मसमर्पण कर दिया। चांपानेर में गुजरात के शासकों का खजाना था, अतः हुमायूं को अपार धनराशि प्राप्त हुई, किंतु हुमायूं ने अपनी सफलता को बनाए रखने का कोई प्रयत्न नहीं किया और कई सप्ताह आमोद प्रमोद में पड़ा रहा। इधर बहादुर शाह एक विशाल पात्र सेवक इमादुल मुल्क ने अहमदाबाद में मालगुजारी वसूल करके एक शक्तिशाली सेना तैयार कर ली। किंतु अक्टूबर 1535 ईस्वी में हुमायूं और अस्करी ने इमादुल मुल्क को पराजित कर अहमदाबाद पर अधिकार कर लिया। हुमायूं ने अस्करी को गुजरात का गवर्नर नियुक्त कर हिंदू बैग को उसकी सहायता के लिए तैनात किया और स्वयं बहादुर शाह के विरुद्ध दीव की तरफ़ बढ़ा। लेकिन हुमायूं के जाते ही गुजरात में विद्रोह हो गया। अतः 22 फरवरी 1536 ईस्वी को उसे पुनः लौटकर आना पड़ा। लेकिन मांडू आकर हुमायूं पुनः आलस्य में पड़ गया और उधर अस्करी ने भी अपना समय दावतों आदि में नष्ट कर दिया। हुमायूं और अस्करी की उदासीनता का लाभ उठाकर बहादुर शाह ने मुगलों से अनेक नगर छीन लिए और अहमदाबाद के निकट आदम का। मामूली संघर्ष के बाद अप्रैल 1536 में अस्करी चंपानेर की ओर भाग गया। अस्करी ने चांपानेर नगर के दुर्ग के कोष को अधिकृत कर स्वतंत्र शासक बनने की योजना बनाई, लेकिन वह असफल रहा। अतः अस्करी भागकर आगरा की तरफ़ रवाना हुआ। रास्ते में अस्करी व हुमायूं की भेंट हुई। हुमायूं ने अस्करी को क्षमा कर दिया। इस प्रकार हुमायूं के आलस्य और अस्करी की अयोग्यता के कारण गुजरात में मुगलों की सत्ता समाप्त हो गई। इधर मालवा में हुमायूं के हटते ही वहाँ विद्रोह हो गया। मालवा के पूर्व शासकों के एक उत्तराधिकारी मल्लू खां ने अधिकार कर लिया। साम्राज्य के अन्य भागों में विद्रोह के समाचार के कारण हुमायूं मालवा की ओर ध्यान नहीं दे सका। हुमायूं ने अस्करी को आगरा का गवर्नर नियुक्त किया। यह हुमायूं की भारी भूल थी क्योंकि अस्करी स्वयं एक स्वतंत्र शासक बनना चाहता था। तो ये थी हुमायूं की कुछ भूलें। इसके आगे की, आगे के कार्य और आगे के भूलों की चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे, जिसमें प्रमुख होगी हुमायूं और अफगान। इन आगे वाली भूलों के कारण किस तरह से हुमायूं को अपने साम्राज्य से हाथ धोना पड़ा, इसकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।